दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। जो लोग आर्मी, पुलिस या फिर किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए एक और सबसे बड़ी खुशखबरी है और ये है सबसे बड़ी भर्ती ssc gd की भर्ती। तो इसमें कुल पद हैं दोस्तों पिछहत्तर हज़ार पदों पर ये भर्ती होगी। तो इसमें दोस्तों BSF, CISF, SSB, CRPF और आईटीबीपी, एसएसएफ और एनआईए। तो इसका एग्ज़ाम जिन लोगों ने पिछली बार दिया था, यानी कि 2019 में हुआ था और फॉर्म आए थे, फॉर्म भरे गए थे 2018 में और 2019 में एग्ज़ाम हुआ था स्टार्टिंग में फरवरी के टाइम, फरवरी से मार्च तक। तो उन लोगों के लिए नई भर्ती फिर से आ गई, जिस जिन लोगों का उसमें चयन नहीं हुआ था तो वो लोग भी इसमें जा सकते हैं। तो पूरा बताऊंगा इसमें age limit क्या रहेगी, हाइट क्या रहेगी आपकी और कौन-कौन लोग इसको भर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है दोस्तों, मैं आपको ला गया हूँ इस पर constable GD, CAPF, NIA, SSF and rifleman GD Assam rifle examination 2020। तो सीबी दोस्तों सबसे पहले आपका जो होता है, अब पहले तक अगर 2019 में, 2018 में जो भर्ती आई थी 2019 में एग्जाम हुआ था, तो उससे पहले तक जो लोग भर्ती हुए थे तो 2015 के टाइम उस समय भर्ती हुई थी। तो उस समय तक दोस्तों पहले फिजिकल हुआ करता था और उसके बाद पिछली बार से पहले सीबीटी होता है आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम। तो इस बार भी वही होगा। और फॉर्म आपके जो भरे जाएंगे दोस्तों 25/3/2021 से, यानी कि 25 मार्च 2021 से आपके फॉर्म भरे जाएंगे और 10 मई 2021 तक ये आपके फॉर्म भरे जाने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों जो आपकी एग्ज़ाम डेट है वो है 2 अगस्त 2021 से 25 अगस्त 2020 तक। 2 अगस्त 2021 से 25 अगस्त 2021 तक। अब दोस्तों एग्ज़ाम होगा, उसमें आपके जो एग्ज़ाम होगा वो 100 नंबर का होगा दोस्तों, 100 मार्क्स का। और इसमें आपकी ssc का एकमात्र एग्ज़ाम है जहां निगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होती है, तो आपको 100 के 100 अटैम्प्ट इसमें करने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें चार पार्टों में आपका एग्ज़ाम रहता है। हिंदी या इंग्लिश में से आपको एक चुनना होता है, अगर आपकी वो एग्ज़ाम में वही चुनना पड़ता है आपको, आप जो आप जिसमें आपको सही लगता है। तो हिंदी में दोस्तों लड़के 25 के 25 ले आते हैं, तो अगर आपकी हिंदी अच्छी है तो हिंदी करना आप, और इंग्लिश अच्छी है तो इंग्लिश। इसके अलावा आपके रीजनिंग के जो है वो 25 क्वेश्चन रहते हैं। उसके अलावा मैथ के आपके 25 क्वेश्चन रहते हैं। इसके अलावा जीके, जीएस और करंट अफेयर इसके भी 25 क्वेश्चन रहते हैं। तो टोटल दोस्तों आपके 100 क्वेश्चन का ये पेपर होता है और 90 मिनट का ये आपका एग्ज़ाम होता है।
तो दोस्तों ये तो है एग्ज़ाम की बात। तो अब बात दोस्तों कौन कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, तो आयु सीमा अब मैं आपको बताता हूँ कि age limit इसकी क्या होगी। तो age limit दोस्तों 18 से 23 साल तक है, ये है जनरल वालों के लिए, 18 से 23 तक है जनरल वालों के लिए। इसके अलावा ओबीसी वालों को जो है तीन साल की छूट मिलती है। इसके अलावा एससी एसटी इनको पाँच साल की छूट मिलती है। अब बात करें दोस्तों क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या चाहिए आपके मन में होगा। तो अगर आप दसवीं पास हैं, दसवीं पास हैं, कोई परसेंट कोई कुछ नहीं, जैसे आर्मी में चलता है, तो आप सिर्फ इसके लिए दसवीं पास आपको होना है। और आप पूरे भारत से आप कहीं से भी हैं तो आप SSC gd का फॉर्म आप भर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आपकी हाइट। अब हाइट दोस्तों 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। हालांकि कुछ पहाड़ी राज्यों को छूट है, जैसे उत्तराखंड, हिमाचल और भी जो सिक्किम ये राज्य हैं वहाँ उनको छूट रहती है। इसके अलावा महिलाओं की बात करते हैं, महिला की हाइट कितनी होती है, तो इनकी हाइट होती है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर इनकी हाइट होती है। और एसटी में बात करें तो एक सौ बासठ दशमलव पाँच इनकी हाइट होती है। और फीमेल की हाइट होती है वो 150 सेंटीमीटर महिलाओं में। और दोस्तों फिर जब आप एग्ज़ाम निकल जाता है, फिर उसके बाद आपका होता है, आपकी होती है जो फिजिकल टेस्ट आपका लिया जाता है। तो फिजिकल टेस्ट में दोस्तों जो पुरुष हैं, लड़के हैं, उनके लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ दौड़ रहती है। इसके अलावा महिलाओं के लिए जो है सोलह सौ मीटर की दौड़ रहती है, वो आठ मिनट में आपको पूरी करनी होती है। तो दोस्तों आप लोग अभी जिस भी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग जिन लोगों ने अभी और भी फॉर्म भरे हैं, जैसे दिल्ली पुलिस या और भी अगर आप जो भी यूपी पुलिस जिन लोगों का हुआ है, जो उत्तराखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, या जो लोग बिहार में, जो भी भारत के आप कहीं से भी हैं, तो आप पहले दोस्तों अपने जो आपने पहले फॉर्म भरे हैं आप उन एग्ज़ामों की तैयारी कीजिए और उन एग्ज़ामों को दीजिए। इसके अलावा फिर जब ये फॉर्म मार्च से भरे जाएंगे तो आप फिर इसमें लग जाएंगे, क्योंकि आप जो अभी पढ़ेंगे वो सब आपका यहाँ भी काम आने वाला है। तो इससे संबंधित अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप कमेंट में पूछ सकते हैं, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो। तो बाकी मैंने ये सब बता ही दिया है और और भी बहुत जल्दी इससे संबंधित और भी वीडियो मैं आपके लिए लाने वाला हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।